खबर पोहरी थाना क्षेत्र अंतर्गत की है, जहां बीते 2 मार्च को कोर्ट का पता पूछने के बहाने एक बुजुर्ग से 3 लोगों ने 20,000 रुपए की लूट की वारदात को अंजाम देकर फरार हो गए। जहां पुलिस ने सक्रियता दिखाते हुए 24 घंटे के भीतर ही लूट को ट्रेस कर 2 आरोपियों को दबोच लिया, जबकि एक आरोपी फरार हो गया। लूट में इस्तेमाल बाइक सहित नकदी रुपए जब्त कर आरोपियों को जेल भेज दिया गया। जानकारी के अनुसार फरियादी सियाराम उम्र 60 पोहरी बस स्टैंड पर खड़ा हुआ था, जिससे अज्ञात 2 लोगों ने कोर्ट जाने का पता पूछा और बाइक पर साथ बिठाकर ले गए। वहीं आगे सुनसान जगह पर फरियादी से लूट की वारदात को अंजाम देकर फरार हो गए। बुजुर्ग की शिकायत पर पुलिस ने लूट का मामला पंजीकृत कर लुटेरों का सुराग लगाना शुरू किया, जहां पुलिस ने तत्काल सीसीटीवी फुटेज खंगाले, जिसमें आरोपी कैद हो गए, जिसकी मदद से थाना प्रभारी बलविंदर ढिल्लन को सूचना मिली कि लूट के आरोपियों की शक्ल जैसे लोग श्योपुर रोड की ओर निकले हैं, जिस पर पुलिस की एक टीम तत्काल रवाना हुई और 2 आरोपियों को दबोच लिया। आरोपियों ने पूछताछ में अपना जुर्म स्वीकार कर लिया। वहीं पुलिस ने आरोपियों से 5,500 रुपए नकदी और बाइक जब्त कर ली है। पुलिस ने 2 आरोपियों को न्यायालय पेश किया है, जिन्हें जेल भेज दिया है। पोहरी से धर्मेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।
किया है और पूरा क्या कुछ घटनाक्रम रहा और आरोपियों तक पुलिस कैसे पहुंची और क्या कुछ बरामदगी हुई है?
जी, 2 मार्च को फरियादी सियाराम निवासी छर्च द्वारा थाना पोहरी पर रिपोर्ट की गई थी कि वह अपने घर से सामान लेने के लिए पोहरी आया था, जिस पर से जैसे ही वो पोहरी बस स्टैंड पर उतरा तो उसे अज्ञात युवक दो काले रंग की मोटरसाइकिल से मिले, जिन्होंने कोर्ट का पता पूछने के बहाने उसे मोटरसाइकिल पर बिठा लिया और जैसे ही न्यायालय आया तो वहां ना उतार कर वो अज्ञात युवक फरियादी को आगे सुनसान जगह पर ले गए, जहां पर एक और उनका अन्य साथी खड़ा था। तीनों ने मिलकर फरियादी से पर्स में रखे 20,000 रुपए की लूट कर ली और इसके बाद फरियादी की रिपोर्ट पे से अपराध क्रमांक 55 और धारा 392, 34 और 11-13 MP act के तहत हमने अपराध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया। हमारे वरिष्ठ अधिकारियों को सूचित किया तो श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय shivpuri के निर्देशन में एवं श्रीमान अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक महोदय shivpuri के मार्गदर्शन में एक टीम गठित की गई। टीम के द्वारा जगह जगह पर नाकाबंदी कर एवं फुटेज खोजे गए, जिसमें उक्त आरोपियों के फुटेज हमें मिले। दौरान विवेचना ही हमें मुखबिर द्वारा सूचना प्राप्त हुई कि जो फुटेज में हुलिया आया है उस हुलिये के व्यक्ति श्योपुर रोड पर दिखे हैं। उसी के दौरान मैं टीम के मेरे द्वारा वहां सर्च किया गया तो दो युवक मिले, जिनसे सख्ताई से पूछताछ की गई तो उनके द्वारा जुर्म स्वीकार किया गया और तीसरा व्यक्ति फरार मिला, जिसके संबंध में पूछताछ चल रही जारी है। और जो घटना में प्रयुक्त मोटरसाइकिल और कुछ मसरूका हमारे द्वारा जब्त कर लिया गया है। अन्य आरोपी जो फरार है उसकी गिरफ्तारी के प्रयास जारी हैं, जिसकी गिरफ्तारी जल्द से जल्द की जाएगी।